जय जिनेन्द्र बंधुओं, कार्यक्रम JAIN VASTU RHESYA में सादर अभिनंदन है आपका। मैं हूं आपके साथ डेजी सिंह। हमें पता है कार्यक्रम की शुरुआत होते ही आप लगातार अपने कॉल्स ट्राई कर रहे हैं कि पहला नंबर आपका लग जाए, क्योंकि एक बार जब कार्यक्रम शुरू हो जाता है तो फ़ोन लगातार बिजी आते हैं। इसीलिए हर रोज़ आपके लिए कार्यक्रम हम लेकर आते हैं कि आप निराश मत होएं, आपका फ़ोन लगे और आप भी अपने जीवन में आ रही समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकें। और हर बार की तरह आपसे बात करने के लिए, आपको vastu का ज्ञान देने के लिए, आपके जीवन में खुशियां वापस लाने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं vastu के ज्ञाता, जी हाँ, Dr. Rajendra Jain जी। तो आइए उनका सादर अभिनंदन करते हैं। डॉक्टर साहब, एक बार फिर से कार्यक्रम में स्वागत है आपका। जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र।
अ, डॉक्टर साहब, लगातार कॉलर्स लाइन में लगे हुए हैं तो उन्हें और इंतज़ार नहीं करवाना है। सबसे पहले कॉलर अशोक जी शाहदरा से जुड़े हैं हमारे साथ। अशोक जी, बताइए क्या पूछना चाहते हैं?
जय हिंद।
जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र साहब।
मैं अशोक कुमार जैन शाहदरे से बोल रहा हूँ।
जी जी जी, बोलिए सर।
मेरा ये प्रश्न है, यदि किसी प्लॉट में साउथ वेस्ट में बेसमेंट बना हुआ है तो उसका हम क्या उपाय करें?
जी हाँ, देखिए, साउथ वेस्ट में यदि आपके बेसमेंट निर्मित किया गया है, यानी कि इंफ्रारेड किरणें उसमें आकर के डिपॉजिट होती चली जा रही हैं। एक तो वैसे ही भूमि के नीचे से भी भूमि के साउथ वेस्ट में निगेटिव एनर्जी निकलती है, ऊपर से कॉस्मिक एनर्जी इंफ्रारेड किरणें भी उसमें जाकर के होंगी तो उसके लिए हानि करेंगी। आप इतना करिएगा कि उनके साउथ वेस्ट में एक दो बाई दो का चबूतरा बनवा दीजिएगा और उसमें मरकरी का पिरामिड और कॉपर के दो नौ पिरामिड रख दीजिएगा और इसके नौ पिरामिड के नीचे गोमती चक्र रखते चले जाइएगा और पीली सरसों और सफेद सरसों, और उसके लिए दो बाई दो का चबूतरा बनाने के बाद उस पर पीला रंग पोत दीजिएगा तो पृथ्वी तत्व स्थिर हो जाएगा और इंफ्रारेड जो किरणें आएंगी वहां और उनका निवारण हो जाएगा। और उसके पूरे के पूरी साउथ और वेस्ट की दीवार के कॉर्नर कॉर्नर पर एक एक बूंद पर आप मरकरी इंजेक्ट कर दीजिएगा, तब ऐसी स्थिति में उस दोष का निवारण हो जाएगा।
डॉक्टर साहब, दूसरा मेरा प्रश्न है कि एक प्लॉट है,
जी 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 जी,
वेस्ट फेसिंग है वो,
वेस्ट फेसिंग है जी,
हाँ जी, और उसका जो ढलान है, सड़क ढलान नॉर्थ और वेस्ट फेसिंग है, नॉर्थ, नॉर्थ से
ढलान वायव्य नॉर्थ की तरफ है, नॉर्थ की तरफ है कि वेस्ट की तरफ है?
नॉर्थ से वेस्ट की तरफ है।
नॉर्थ से ढलान वेस्ट की तरफ है, यानी कि आपकी भूमि के प्लाट, जो प्लाट है उसका लगभग लगभग ढलान पश्चिम दिशा में जा रहा है।
सड़क का। जी।
निश्चित रूप से ऐसे स्थान पर कभी भी लाभ और प्राप्तियों का स्थान होता है, किसी भी चीज की का उतना लाभ नहीं हो पाएगा जितना लाभ आपको होना चाहिए।
जी।
आप ढलान को उत्तर पूरब की तरफ कर दें तो अब उचित होगा, लेकिन यदि करना कैसे भी संभव ना हो तब स्थिति में आप क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में आप जो पश्चिम दिशा है उस पश्चिम दिशा के अंडरग्राउंडली एक ऐसी दीवार बनाएंगे जिसमें प्रत्येक फीट में एक कॉपर का पिरामिड रखेंगे और उसके नीचे एक मरकरी का पिरामिड रखेंगे। ऐसे पांच तत्वों के पांच कॉपर के पिरामिड और पांच मरकरी के पिरामिड पश्चिम दिशा में रख देंगे, तब आपका ढलान यानी कि अपोजिट हो जाएगा, यानी कि मरकरी जो है वो उस पूरी निगेटिविटी को एब्जॉर्ब कर लेगी और उसका ढलान जो है वो अपने आप ऑटोमेटिक उत्तर दिशा की तरफ हो जाएगा। समझ में आ गया होगा साहब आपको?
हाँ, बहुत अच्छा, बहुत सही और बहुत अच्छा लगा सर, हमने पूरा इसको नोट भी कर लिया है। डॉक्टर साहब, तीसरा प्रश्न है
जी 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 जी
कि रंग समायोजन हमें किस प्रकार करना चाहिए? जैसे अग्नि का है, उसमें लाल रंग आप, आप हम प्रयोग करते हैं, लेकिन रसोई पूरब दिशा में है तो कलर का मैचिंग पूरब का होना चाहिए या लाल रंग होना चाहिए?
जी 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 जी। देखिए, यदि रसोई घर आपने पूरब में या आग्नेय में निर्मित की है तो उस दिशा में उस कार्य का जो कार्य करने जा रहे हैं वो किस तत्व का है?
हाँ।
वह है अग्नि तत्व का। तो अग्नि तत्व का लाल तो रंग है, लेकिन अग्नि में जब हम लकड़ी डालते हैं तो लकड़ी अच्छी जलती है, तो लकड़ी का जो कलर माना गया वो हरा रंग माना गया।
जी। हाँ। जी।
तो इसलिए आपको रसोई घर में पिस्ता, हरा रंग या फिर पृथ्वी तत्व, चूंकि लकड़ी जो उगती है वो भूमि पर उगती है, उगती है, निकलती है, तो भूमि का यानी पृथ्वी का जो रंग होता है वो पीला होता है, पृथ्वी तत्व का पीला रंग हुआ।
हाँ। जी। हाँ।
इसलिए रसोई घर में पीला रंग या हरा रंग या पिस्ता रंग या आइवरी रंग, इस प्रकार के, इस तरह से प्रत्येक तत्वों के अनुसार उ-, उस घर के में रंग संयोजन करना चाहिए।
जी।
जैसे कि ड्राइंग रूम है, आपने ईशान में निर्मित किया तो सफ़ेद रंग कर दीजिए। यदि पूर्व दिशा में भी यदि आपने किया है तो पिस्ता या सफ़ेद किया जा सकता है। यदि आपने नैऋत्य कोण पर कोई कमरा कक्ष बनाया है, चाहे वो शयन कक्ष हो या मास्टर बेडरूम, तब उसमें पीला रंग कर सकते हैं। यदि आपने, अ, वायव्य दिशा पर बनाया है तब ऐसी स्थिति में आप सफ़ेद रंग कर सकते हैं। इस तरह से रंगों का संयोजन अलग-अलग दिशा के तत्व के अकॉर्डिंग संयोजन होता है और इस रंग संयोजन से ही vastu का समुचित संयोजन हो जाता है।
धन्यवाद डॉक्टर साहब।
बिल्कुल डॉक्टर साहब आगे बढ़ते हैं। अगले कॉलर को लेने से पहले एक पर्सनल रिक्वेस्ट दर्शकों से करना चाहूँगी कि यदि आप फ़ोन लगाते हैं और आपका इत्तेफाकन फ़ोन भी लग जाता है तो आपने आपको बहुत भाग्यशाली मानिए, क्योंकि बहुत सारे दर्शक लेकिन बिल्कुल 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 अन्य कॉलर्स भी हैं, जिस तरीके से आपकी बहुत जद्दोजहद के बाद आपका कॉल लगता है, वैसे बहुत सारे दर्शक वेटिंग में लगे रहते हैं।
लेकिन एक ही प्रश्न, एक ही प्रश्न करें, लोग पांच-पांच प्रश्न करने लग जाते हैं।
तो आपको जो बहुत गहराई वाले प्रश्न हैं और आप चाहते हैं कि उनका डॉक्टर साहब जवाब दें, तो आप कोशिश कीजिए कि उन प्रश्नों को पूछने के लिए जो आपके कुछ समय के लिए जो प्रॉब्लम्स है वो स्थिर हो जाए। और अगर आपको डिटेल में प्रश्न पूछना है तो आप अपॉइंटमेंट लीजिए, डॉक्टर साहब से बात करिए, जब भी वो फ्री होंगे आपके प्रश्नों का उत्तर वो विस्तार से देंगे, क्योंकि ये प्रोग्राम है, हमारे पास लिमिटेड समय होता है, इसी समय में हमें अन्य दर्शकों से बात करनी होती है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, अपने अगले कॉलर से बात करते हैं। अगले कॉलर ललित जैन जी जुड़े हैं कन्हैया नगर से। जी ललित जी, बताएं क्या पूछना चाहते हैं।
जय जिनेन्द्र डॉक्टर साहब।
जय जिनेन्द्र।
मैं भी एक vastu का काम करता हूँ। मैंने आपके सामान के आप समा मैं ललित जैन दिल्ली से बोल रहा हूँ।
क्या नाम है आपका वास्तुविद जी? अच्छा ललित जी।
हाँ, मैं आप मरकरी के पिरामिड, मरकरी के स्वास्तिक, कामा सिंदूर, सफ़ेद सरसों वगैरह आप अपने प्रोग्राम में बताते हैं।
जी जी, मैं बताता हूं अक्सर।
मैं भी उसका मैं भी उसको बाज़ार में ढूँढने गया उसका प्रयोग के बारे में, लेकिन मुझे सामान तो बाज़ार में मिला नहीं। आप ज़मीन बेचने के लिए कामा सिंदूर का प्रयोग बताते हैं, तो उसका मैं कहाँ ढूंढूँ सामान, क्या कुछ?
जी जी जी। यह सामान आपको कहाँ ढूंढना है और इसकी क्या उपयोगिता है? सामान आपके लिए मरकरी को आप कहीं भी ढूंढेंगे मिल जाएगी। मर्क कंपनी की मरकरी डालें। कई लोगों ने मरकरी का गलत प्रयोग किया, उसको गलत परिणाम मिले हैं। जैसे जब भी मैंने कहा तो एक व्यक्ति ने मरकरी 100 ग्राम अपने मंगल कलश में डाल ली, घर के पूरे लोग बीमार हो गए। मरकरी किसी एक व्यक्ति ने 1 किलो अहमदाबाद में डाल ली, तो 1 किलो मरकरी ऊपर से डाल लेंगे तो आपकी ऊपर के सरफेस पे वायु से संपर्क होकर के और आपकी सतह पर आकर के सबको बीमार कर देगी। ज़्यादा से ज़्यादा मरकरी भूमिगत 5 फीट नीचे डाली जाती है। मात्र 50-75 ग्राम मरकरी आपके 4 या 5 इंच नीचे डाली जाती है, लेकिन 1 इंच नीचे यदि आप डाल देंगे किसी भी फ्लोर पर तो आपके लिए नुकसानदायक होगी। तो पहले आप उपयोगिता समझें, उपयोग करने की विधि को समझें, तब कहीं उपयोग करें। कई लोग मैंने देखे, एक व्यक्ति ने मरकरी की शीशी बनाई और जगह-जगह पर रख ली। एक अभी मैं कहीं विजिट करने गया था, मैंने देखा रायपुर में एक किसी वास्तुविद ने 1 किलो मरकरी ईशान कोण पे गड्ढा खोद के शीशी सहित रखवा दी। तब मैंने खुदवाई और निकलवाई। यदि मैं पूछता हूं आपसे कि आप पैरासीटामोल यदि आप अपनी तकिया के नीचे रख लेंगे तो आपको कोई आपका बुखार ठीक होगा?
नहीं होगा। तब आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? जब तक उसके गर्भ में नहीं जाएगी जो वस्तु, तब तक उसका परिणाम प्राप्त नहीं होगा। तो डालने की विधि को समझें। जहां तक बात है इस सामग्री की, सामग्री की गुणवत्ता होना चाहिए। दूसरी बात, मरकरी को जमाने की विधि मैं बता देता हूं। मरकरी में जब कॉपर सल्फेट डाल करके और बेसरम की लकड़ी से गर्म कढ़ाई को चढ़ा करके किया जाता है, चलाई जाती है, तो वह जमने लग जाती है। और जो भी आप आकार, जैसे कि ये मरकरी का स्वास्तिक है, ये मैंने मरकरी मर्क कंपनी की मरकरी से बनाया है। ये 28 से तीस हजार रुपये किलो पड़ता है और इसका प्रयोग प्रत्येक मकान, प्रत्येक फैक्ट्री, प्रत्येक व्यापार के चारों कॉर्नर में या मुख्य दहलीज, व्यापार यदि नहीं चल रहा हो या आपके दरवाजे के दोष हो, तो आप द, मुख्य दरवाजे के दोनों कॉर्नर में इस तरह के मरकरी के स्वास्तिक को आप लगा दीजिएगा, आपको परिणाम बहुत अच्छे प्राप्त होंगे। दूसरी बात, आपने चाहा सफेद सरसों, निश्चित रूप से दुर्लभ वस्तु है, ये खसखस के समान होती है, लेकिन कई लोग खसखस ही दे देते हैं। यह खसखस नहीं है, यह धन धान्य की वृद्धि कराती है। यह शुभ मुहूर्त में यदि गले में स्थापित कर दी जाती है तो धन की बरकत होती है और धन की वृद्धि कराती है। यदि जो भूमि पर प्लाट विक्रय नहीं हो रहा हो उसमें डाल दी जाती है। मंगल कलश में तो इसकी स्थापना की जाती है, जैसे कि अभी चतुर्मास के मंगल कलश जगह जगह स्थापित किए जाएंगे, लेकिन 10-25 ग्राम सफेद सरसों डाल दी जाती है तो निश्चित रूप से वह मंगल कलश मंगलकारी नहीं, रिद्धि सिद्धि वृद्धि समृद्धि कारक बन जाता है। इसलिए सफेद सरसों का उपयोग इन चीजों में किया जाता है। अब आपने बात की कामा सिंदूर, ये होता है कामा सिंदूर, ये 8 से 10 हजार रुपए किलो आता है। यह भूमि में यदि सो रही भूमि या सुप्त भूमि, बाधित भूमि या जिस भूमि का विक्रय नहीं हो पा रहा हो, उस भूमि के साउथ ईस्ट में, साउथ साउथ ईस्ट में या साउथ में 1.5 से 2 फीट पे और 6 इंच पर जगह जगह पर इसको डाल करके और इसके ऊपर कापर का पिरामिड रख करके और एक एक गोमती चक्र रख करके, ये गोमती चक्र होता है, इसमें डाल करके और एक मुट्ठी पीली सरसों इसमें डाल दीजिएगा और इसके ऊपर कापर पिरामिड रख दीजिएगा, तो निश्चित रूप से वह भूमि विक्रय हो जाती है। इसका एक और मैं नुस्खा बताता हूं, जो बच्चे बीमार हो जाए, निमोनिया हो जाए, उनके लिए जरा सा इसका पाउडर घिस करके और नाभि पर लगाने पे, भले वह डॉक्टर ने डिक्लेयर कर दिया हो कि यह ठीक नहीं हो सकता, तब भी तत्काल उसे रिजल्ट मिलते हैं। कामा सिंदूर के, कामा सिंदूर औषधि में भी उपयोग किया जाता है। इस तरह से बहुत सारी वस्तुएं हैं जो कि यदि आपको नहीं मिलती हैं, निसंकोच मेरे मुझे फ़ोन लगाएं। मैं विक्रय या दुकान तो नहीं डाले हूं, लेकिन मैं आपको उचित सलाह अवश्य दे दूंगा कि कहां से ये वस्तु मिलती हैं। यदि नहीं मिलती हैं तो आप अपने घर में भी तैयार कर सकते हैं। यदि गुणवत्ता का परीक्षण नहीं करेंगे तब आपको किसी भी भूमि के उपचार में परिणाम नहीं मिलेंगे। ठीक उसी तरह से यदि सही दवा नहीं होगी, यदि आपकी दवाई गलत होगी, नकली दवा यदि किसी पेशेंट को दी जाएगी तो पेशेंट ठीक नहीं होगा बल्कि बीमार हो जाएगा। ठीक इसी तरह से यदि नकली कामा सिंदूर या नकली मरकरी बाजार में जो लिक्विड फॉर्म में मिलती है वो लेड मिक्स होता है, और लेड मिक्स मरकरी जिस घर में डाल दी जाती है या लेड वाले मरकरी के स्वास्थ्य कई लोग बड़े सस्ते बोले बोलते मुझे तो दो हज़ार रुपये किलो मिल गए। वह दो हज़ार रुपये किलो मरकरी का स्वास्थ्य कैसे संभव है? वह सिर्फ लेड के स्वास्थ्य हो सकते। तो लेड जब जमीन में डाला जाएगा तो वह जमीन को सत्यानाश करके रख देगा। इसलिए इन सारी बातों को ध्यान रखना बहुत जरूरी है। ललित जी, आप वास्तुविद बन गए, लेकिन अच्छे वास्तुविद तभी कहलाएंगे जब इन वस्तुओं का प्रयोग करना समझेंगे।
अगले कॉलर संदीप जी जुड़े हैं हमारे साथ सागर से। संदीप जी बताइए क्या पूछना चाहते हैं?
डॉक्टर साहब नमस्कार, जय जिनेन्द्र।
नमस्कार
मैं सागर से संदीप जैन बोल रहा हूँ। मेरे बर्तन की दुकान है, पहले अच्छी चलती थी लेकिन कुछ समय से ना के बराबर ग्राहकी रह गई है।
जी संदीप जी।
इसका क्या उपाय बताइए थोड़ा।
देखिए संदीप जी, मैंने दुकान तो नहीं देखी, लेकिन हो सकता है कि आपकी उस दुकान पर नकारात्मक एनर्जी का प्रकोप हो गया हो, या आपकी नज़र दृष्टि का शिकार भी हो सकती है, उसे भी एनर्जी कहते हैं, क्योंकि पहले दुकान का चलना और अब ना चलना। दूसरा, तत्व का संतुलन बिगड़ गया हो, हो सकता जो सामग्री जैसे जिस तत्व की यदि आपकी दुकान बर्तन की है तो पश्चिम दिशा पे पहले लोहा रखा हो और अब उस दिशा पर आपने दूसरी धातु रख दी हो, या ईशान दिशा पे कहीं आपने तांबे के बर्तन तो नहीं रख दिए। हो सकता है क्योंकि वह अग्नि का स्थान है, आग्नेय कोण, और उस पर ईशान कोण जल तत्व का है। यदि आपने तांबे का अग्नि तत्व के बर्तन रख दिए होंगे तब विपरीतता आ जाएगी। आप तीन बातों का ध्यान रखें, तत्व के अनुसार अपने पूरी दुकान का संयोजन करें और एक बार अपनी दुकान का उशारा कर लें। उशारा कैसे? इकतालीसवें नंबर भक्तांबर के काव्य से रक्ते क्षणम समद कोकिल कंठ नीलम, इस काव्य से सात वस्तुओं को लेकर के, जैसे कि सूखा नारियल, काला कपड़ा, इसके अंदर सिंदूर, मेहंदी, काले उड़द, पीली सरसों, 25 पैसा पोटली बना करके तीन चक्कर आप भक्तांबर के इकतालीसवें काव्य से उशारा करें और आप किसी चौराहे या नदी में किसी तालाब में ठंडा कर दें। पीली जरा सी सरसों लेकर के हाथ में और चारों दिशाओं में छेपड़ करें दिग्बंधना मंत्र का उच्चारण करते हुए, तो निश्चित रूप से आपके उस स्थान पर बैठने से, जैसे कि आप चंद्र स्वर में ही अपने स्थान पर बैठें और उसके पृथ्वी तत्व पर, गद्दी पर और दिग्बंधना करें। मेरी गारंटी है कि सिर्फ दस रुपए का यह नुस्खा आपके लिए दस हजार रुपए का बिकरा बढ़वा सकता है।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, यहाँ पर हर तरीके की समस्या का समाधान आपके पास है और इतना ही नहीं, आप तो ट्रेनिंग भी देने जा रहे हैं ताकि समस्याओं के समाधान के लिए यहाँ वहाँ ना भटकना पड़े। तो डॉक्टर साहब तो तैयार हैं, क्या आप भी तैयार हैं? यदि तैयार हैं तो जल्द से जल्द फ़ोन उठाइए और जो टीवी स्क्रीन पे नंबर फ्लैश किए जा रहे हैं उस पर कॉल करके अपनी सीट बुक करवाइए। सीट रिजर्व करवाएंगे तो किसी और के आने के चांसेस नहीं रहेंगे। तारीख एक बार फिर से बताना चाहूँगी, तारीख है तेईस और चौबीस जुलाई, हौज़ खास विलेज दिल्ली के अंदर ट्रेनिंग देने जा रहे हैं डॉक्टर साहब, जहां पर आप अपने आप को जानेंगे, ईश्वरीय शक्ति जो आपके अंदर है आप उसे पहचानेंगे। फिर देखिए किस तरीके से आपके अंदर सकारात्मकता आती है और जो भी एनर्जी आप प्राप्त करना चाहते हैं वो एनर्जी इस कदर आपके शरीर के अंदर आ जाएगी कि नेगेटिव एनर्जी आपको छू भी नहीं पाएगी। क्यों डॉक्टर साहब?
निस्संदेह किसी में ताकत नहीं जो नेगेटिव एनर्जी आपको स्पर्श कर सके, क्योंकि जब आपकी सकारात्मक एनर्जी को जागृत कर लेते हैं तो नेगेटिव एनर्जी आपको स्पर्श कर ही नहीं सकती है।
जी जी। जी बिल्कुल। इसी के साथ आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। कल फिर से होगी आपके साथ मुलाकात, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। डॉक्टर साहब जय जिनेंद्र।
जय जी।
vastu से क्या है लाभ? vastu कहाँ से आया? समूची सृष्टि पांच मूलभूत तत्वों से निर्मित है। सृष्टि के परिवर्तन से हम अपने दृष्टिकोण में भी परिवर्तन ला सकते हैं। सृष्टि के सम्यक संतुलन से हमारा मानसिक संतुलन बन सकता है। असफलता और बाधाओं से मुक्ति, आनंद, उल्लास, रिश्तों में मिठास को बढ़ाया जा सकता है। खटाई में पड़ी योजनाओं का क्रियान्वयन किया जा सकता है। रचनात्मक कार्य, आत्मविश्वास, बच्चों की शिक्षा में सुधार और बंद पड़े व्यापार को चालू किया जा सकता है। तो फिर देर किस बात की, आज ही अपनी समस्याओं के समाधान हेतु संपर्क करें डॉक्टर Rajendra Jain, वास्तुविद, भूवैज्ञानिक, zero nine eight two six nine zero nine zero seven four, zero eight one zero three eight triple seven nine two, email geocad one zero zero eight at Gmail dot com.